So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे एनएमडीसी लिमिटेड की। सो NMDC लिमिटेड में हमने प्रीवियस वीडियोस में कुछ लेवल्स डिस्कस किए थे, उन लेवल्स के बेसिस पे हम लॉन्ग टर्म में भले ही इसमें पॉजिटिव हैं बट शॉर्ट टर्म में स्टॉक में गिरावट आ रही है। कहीं ना कहीं काफ़ी सारे लोग वेट कर रहे हैं एक इसके ऑडिटेड रिजल्ट्स और डिविडेंड की डेट की। तो यहाँ पर तब तक काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएशन स्टॉक में रहेंगे, मार्केट के डायरेक्शन में ही ये भागने वाला है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो एनएमडीसी में लास्ट ट्रेडिंग सीजन भी गिरावट ही रही। इस स्टॉक के साथ साथ हम बात करेंगे एक डिविडेंड शेयर की और एक यहाँ पर स्प्लिट शेयर की। तो वीडियो को एंड तक देखना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एनएमडीसी लिमिटेड हमें क्लोजिंग देता हुआ नजर आया 106.80 रुपीज़ के लेवल पे। यहाँ पर बात कर ले रिटर्न्स की तो नेगेटिव रिटर्न स्टॉक में हमें देखने को मिले हैं 1.20 रुपीज़ के अराउंड आप देख सकते हो स्टॉक में गिरावट रही है 1.11% के बेसिस पे। और हमें उम्मीद है कि गिरावट जल्दी खत्म होगी और ये शेयर अच्छे रिटर्न्स दे देगा, क्योंकि यहाँ पर आप देखो पिछले कुछ टाइम से स्टॉक गिर ही रहा है। यहाँ पर अगर बात कर लें फाइव डेज़ के टाइम फ्रेम पर तो स्टॉक में हमें गिरावट नजर आती है, कहीं ना कहीं ये जो सपोर्ट लेवल था इसे ब्रेक करता हुआ नजर आया। यहाँ पर देखोगे तो एक असेंडल टाइप, डिसेंडल टाइप ट्रायंगल भी स्टॉक में क्रिएट हुआ। यहाँ पर शेयर सपोर्ट लेके ऊपर की ओर गया, ऊपर से स्टॉक रिजेक्शन लेके नीचे की ओर आया। इन अपसाइड डाउन मोमेंटम के बीच आप देखोगे तो शेयर में यहाँ से मिला एक फॉल और यहाँ से सस्टेन करके स्टॉक कंटिन्यू गिरावट दे रहा है, जिसके बारे में हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था। एक रुपये पचानवे पैसे तक की यहाँ पर आप देख सकते हो गिरावट नज़र आ जाती है। 1.79% के बेसिस पे एक गिरावट हमें देखने को मिल रही है। साथ ही अगर बात कर लें तो यहाँ पर आप देखोगे तो वन मंथ में भी ये स्टॉक काफ़ी हद तक गिर चुका है। फोर पॉइंट सिक्सटी फाइव रुपीज़ के अराउंड तक की स्टॉक में हमें एक गिरावट नज़र आती है 4.17% के बेसिस पे। साथ ही अगर बात कर लें तो शेयर में सिक्स मंथ में सिक्स पॉइंट सेवेंटी फाइव रुपीज़ के अराउंड तक की गिरावट देखने को मिल रही है 5.94% के बेसिस पे। यहाँ पर आप देखोगे तो इस पर्टिकुलर रेंज के अराउंड ये आने की ज़रूर कोशिश करेगा, इसलिए आप पॉजिटिव रहो क्योंकि जल्द ही ये गिरावट प्रॉफिट में कन्वर्ट होने वाली है। यहाँ से रिजेक्शन मिल रहा है तो एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न आपको फॉर्म होता हुआ नजर आएगा। यहाँ पर वेट करना है एक सस्टेन का और यहाँ से मिल सकते हैं अच्छे रिटर्न्स, तो थोड़ा वेट करो, बिल्कुल स्टॉक यहाँ पर प्रॉफिटेबल जल्द ही होने वाला है। यहाँ पर आपको वेट करना ही होगा। यहाँ पर अब बात कर लेते हैं वॉल्यूम की। वॉल्यूम की अगर बात कर लें तो यहाँ पर 69 लाख के अराउंड तक की ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिल रही है और 42 लाख के अराउंड तक का कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी स्टॉक में हमें देखने को मिल जाता है। यहाँ पर एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि वॉल्यूम तगड़ा है, काफ़ी लोग इसमें बाइंग, बाइंग इंटरेस्ट अपना बताए गए, काफ़ी लोग इसके खरीदने के लिए यहाँ पर आगे आ रहे हैं। वही अगर देखिए लास्ट ट्रेडिंग सीजन से भी एक दिन पहले की बात कर लूँ तो 74 लाख के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू है और 49 लाख के अराउंड तक का कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी हमें देखने को मिल जाएगा।
हाई वॉल्यूम के साथ स्टॉक को यहाँ पर बाय किया जा रहा है और आपको ये वॉल्यूम अभी लैक्स में देखने को मिल रहा है, बट ये वॉल्यूम जल्द ही करोड़ में जाने वाला है। एक ही दिन में यहाँ पर वन करोड़ के अराउंड तक की डिलीवरीज भी उठाई जा सकती है। यहाँ पर हाई वॉल्यूम के साथ बाइंग होने वाली है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। वही बढ़ते हैं आगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हो स्टॉक में हंड्रेड परसेंट बाइंग के लिए कहा जा रहा है। यहाँ पर हंड्रेड परसेंट बाइंग के लिए कहा जा रहा है। काफ़ी ज़्यादा लोग कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े जो है, जो एक्सपर्ट्स है, उनकी ओर से बाइंग के लिए कहा जा रहा है। तो एक चीज़ हमें देखने को मिल जाती है। अब बात कर लेते हैं लेवल्स की। तो पहले हम बात करेंगे थर्टी मिनट के चार्ट फ्रेम पर स्टॉक में हमें क्या देखने को मिलता है। थर्टी मिनट के चार्ट फ्रेम पर आप देखोगे तो स्टॉक में एक प्रॉपर ट्रेड लाइन देखने को मिलती है, जहां से ये स्टॉक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेता हुआ ऊपर की ओर जा रहा था। यहाँ पर एक ट्रेड लाइन आप देख सकते हो, ये यहाँ पर स्टॉक लगभग तेईस मई से लेके यहाँ पर पंद्रह मई तक, यहाँ पर आप देख सकते हो, सॉरी यहाँ पे तेईस अप्रैल से लेके पंद्रह मई तक इस स्टॉक एक रेंज में फंसा हुआ था। यहाँ पर चौदह मई हम कह सकते हैं क्योंकि यहाँ से एक फॉल आना स्टार्ट हुआ था, तो ठीक है, अब यहाँ पर है तो एक रेंज में ये शेयर फंसा हुआ था, एक प्रॉपर ट्रेड लाइन पे एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेता हुआ ऊपर जा रहा था। वो ट्रेड लाइन आपके सामने ये रही। इंपॉर्टेंट और सपोर्ट लेवल हम इसे कह सकते हैं, एक आईएमपी सपोर्ट लेवल हम इसे यहाँ पर कंसिडर कर सकते हैं, जहाँ पर ये सपोर्ट लेता हुआ ऊपर की ओर जा रहा था। वही आप देखोगे तो स्टॉक यहाँ पर पहले इसने यहाँ पे सपोर्ट लिया, फिर यहाँ पर सपोर्ट लिया, उसके बाद यहाँ पर सपोर्ट है, यहाँ पर सपोर्ट है, तो कंटिन्यू यहाँ पर इसने सपोर्ट लिया। उसके बाद शेयर में आप देखोगे सपोर्ट लेने के बाद यहाँ पर रिजेक्शंस भी थे, तो एक ब्रेकआउट के बाद स्टॉक यहाँ पर सस्टेन किया था, तो उसके बाद अच्छे रिटर्न्स हमें देखने को मिले। 111 से लेके 112 तक ये स्टॉक ईजी तरीके से यहाँ पर मोमेंटम बताता हुआ नजर आया। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद आप देखोगे तो एक ट्रेड लाइन इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर जो ये लेवल है एक इंपॉर्टेंट लेवल्स हम इसे कह सकते हैं। इन लेवल्स के बेसिस पे आप देखोगे तो पहले स्टॉक में यहाँ से गिरावट आई, फिर स्टॉक में यहाँ से गिरावट आई। इन दो लेवल से स्टॉक में यहाँ से गिरावट हमें देखने को मिली है। यहाँ पर आ, हमने पहले ही क्लियर कर दिया था कि टारगेट आप इसे रख सकते हो। उसके बाद एक अच्छी बढ़त हमें देखने को मिली। यहाँ पर स्टॉक में थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन चला। यहाँ पर भी अगर मैं ट्रेड लाइन बनाऊँ तो वही पैटर्न हमें देखने को मिलते हैं। एक कप एंड हैंडल हम कह सकते हैं, एक इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर हम इसे कह सकते हैं। तो यहाँ से एक अच्छे रिटर्न्स मिले। फिर उसके बाद इस पॉइंट से जैसे मैंने बताया कि एक रिजेक्शन लिया, टारगेट अचीव हो गया था और यहाँ पर एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न क्रिएट हुआ और काफ़ी बड़ा फॉल आया, काफ़ी बड़ा फॉल आया, शार्प फॉल हम कह सकते हैं। और अगेन जहाँ पर इसने पहले कई बार सपोर्ट लिए हैं उन्हीं लेवल्स पे इसने आगे भी सपोर्ट लिया।
यहाँ पर सपोर्ट लेता हुआ शेयर ऊपर की ओर गया। यहाँ से आप देखोगे पहले रिजेक्शन, पहले फिर rejection, again rejection, multiple times rejection stock ने बताया। अगेन यहाँ पर सपोर्ट लिए, फिर से असेंडल टाइप ट्रायंगल क्रिएट हुआ, बट इस बार descendal, sorry descendal type triangle, but इस बार डिसेंडल टाइप ट्रायंगल जिसे हम बियरिश पैटर्न कहते हैं, वही यहाँ पर बियरिशनेस देखने को मिली। यहाँ से तो ब्रेकआउट मिला, ऊपर की ओर गया मार्केट के साथ, बट यहाँ पर बियरिशनेस देखने को मिली और स्टॉक ने फाइनली यहाँ पर दे दिया एक ब्रेकडाउन और यहाँ से गिरावट आपने देख ली। तो अब स्टॉक में आगे गया तो यहाँ पर भी आप देखोगे तो स्टॉक में नीचे से सपोर्ट नजर आता है। ए वाला सपोर्ट है, या तो यहाँ पर सपोर्ट लेगा या फिर यहाँ से फॉल। इस लेवल का ब्रेक होना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डिसाइडिंग डे यहाँ पर होने वाला है मंडे। और वही अगर बात कर ले तो यहाँ पर पहले एक falling wedge type pattern create हुआ था, उसके बाद ब्रेकआउट मिला था, ब्रेकआउट के बाद साइडवेज चला और यहाँ से हम वेट कर रहे हैं 130 तक जाने का, क्योंकि एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न है और यहाँ से हम बुलिश थे, बट यहाँ से सीधा फॉल आने स्टार्ट हो गए। तो यहाँ से भी एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न हम कह सकते हैं, बट ऊपर की ओर सपोर्ट, ये नीचे की ओर सपोर्ट लेके ऊपर की ओर ब्रेकआउट हमें चाहिए, तभी ये पॉसिबल है। तो यहाँ पर एनएमडीसी में जो लॉन्ग टर्म के टारगेट है वो भी मैं आगे बताने वाला हूँ। नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, जब कल हम वीडियो उस पर बनाएंगे तो लॉन्ग टर्म के टारगेट हम डिस्कस करने वाले हैं, खासकर संडे के दिन लॉन्ग टर्म में शेयर्स क्या कर सकते हैं वही हम डिस्कस करते हैं। अब बात कर लेते हैं स्टॉक में, इसमें स्प्लिट स्टॉक की बात करेंगे और साथ ही हम बात करेंगे एक डिविडेंड स्टॉक की भी। तो पहले हम बात कर लेते हैं स्प्लिट शेयर की, जो स्प्लिट होने वाला है। वीर कृपा जेवल ज्वेलर्स इसका नाम है। सेवेंटी पॉइंट एटी रुपीज़ के अराउंड तक की क्लोजिंग है। थ्री पॉइंट सेवेंटी रुपीज़ के अराउंड तक का स्टॉक में गिरावट है फोर पॉइंट नाइन्टी सेवन परसेंट के बेसिस पे। कंपनी की ओर से आप देख सकते हो टेन एच टू वन का स्प्लिट है, यानी एक शेयर जो है दस शेयर में टूटेगा। सोलह मई से पहले बाय करना होगा तभी आपको इसका बेनिफिट मिलने वाला है। उसके बाद जो कंपनी आती है हीरो मोटर कॉर्पोरेशन लिमिटेड है, यहाँ पर two thousand and six, two thousand six hundred and five point ninety rupees के अराउंड का शेयर है। बीस रुपये पैंतालीस पैसे तक की गिरावट बढ़त है जीरो पॉइंट सेवेंटी नाइन परसेंट के बेसिस पे। साथ ही अगर बात कर ले तो डिविडेंड कंपनी की ओर से दिया जा रहा है पैंतीस रुपये पर इक्विटी शेयर का फाइनल डिविडेंड है। सत्ताईस जुलाई दो हज़ार तेईस से पहले बाय करना होगा तभी आपको इसका बेनिफिट होने वाला है। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। एक इंपॉर्टेंट चीज़, कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करोगे तो इन शेयर्स का एनालिसिस भी कर लेना है। Thank you.